हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबों का ABC ACADEMY पर। फ्रेंड्स, आज के इस क्लास में प्रैक्टिस सेट नंबर फोर देखने वाले हैं। इससे पहले bihar daroga के लिए सेट नंबर वन टू थ्री का क्लास दिया जा चुका है। लास्ट वाले क्लास में क्वेश्चन नंबर नाइनटीन सवाल पूछा गया था कि बेलाडीला कहाँ पर है। मध्य प्रदेश में ना होकर के छत्तीसगढ़ में है। छत्तीसगढ़ का जो दंतेवाड़ा जिला है यहीं पर है बेलाडीला, इसे ध्यान रखेंगे। एक और सवाल था समुद्री तट वाला, तो ध्यान रखना है कि ऑस्ट्रेलिया के जगह आपको कनाडा याद करना है। अगर पूछेगा सबसे ज़्यादा समुद्री तट वाला देश कौन सा है, कनाडा बताइएगा। आप लोगों से एक सवाल पूछा गया था क्वेश्चन नंबर 58, न्यूट्रॉनों की खोज किसने किया था? सही जवाब था पाउली। काफ़ी लोगों ने बिल्कुल सही आंसर दिए थे। 1930 में पाउली के द्वारा न्यूट्रॉनों की खोज की गई थी। आप में से कुछ लोगों का मैसेज आया था कि बिहार के जो प्रथम महिला राज्यपाल थी वो कौन थी, क्योंकि सवाल में बताया गया था आपको सरोजनी नायडू। काफ़ी लोग कह रहे थे कि सरोजनी नायडू नहीं है, तो ध्यान रखिए सरोजनी नायडू ही है। 15 अगस्त का डेट याद कर लीजिए, 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से 2 मार्च उन्नीस सौ उनचास तक के लिए सरोजनी नायडू बिहार की महिला राज्यपाल बनी थी, जो कि पहली महिला राज्यपाल थी। आइए स्टार्ट करते हैं आज के प्रैक्टिस सेट नंबर फोर से। सबसे पहला सवाल बताइए, बुद्ध के जीवन की किस घटना को महाभिनिष्क्रमण के रूप में जाना जाता है? सही जवाब हो जाएगा उनका जो गृह त्याग किए थे उसे क्या कहा गया था? महाभिनिष्क्रमण। आपको पता है उनतीस वर्ष की अवस्था में घर छोड़कर चले गए थे और बौद्ध ग्रंथ में इसे ही महाभिनिष्क्रमण कहा गया है। प्रभासगिरी जिनका तीर्थ स्थल है वे कौन हैं? तो वे हैं जैन। ऑप्शन बी सही जवाब। प्रभासगिरी तीर्थ स्थल का संबंध पूछे जैन धर्म से बताना है, कहाँ पर है? तो उत्तर प्रदेश का जो कौशाम्बी है यहीं पर है ये। और छठे जो तीर्थंकर थे जैन धर्म के पदम प्रभु, उन्हीं से संबंधित है। और उनका अगर प्रतीक चिन्ह पूछेगा लाल कमल बताना है। किनका है ये लाल कमल? तो जैन धर्म के छठे तीर्थंकर, नाम है पदम प्रभु। आप में से काफ़ी लोगों को जैन धर्म के जो संस्थापक हैं, अंतिम तीर्थंकर हैं, उनके बारे में अच्छे से याद होगा। अब आप आराम से, आपके पास लूसेंट बुक जरूर होगा, जैन धर्म के जितने भी तीर्थंकर हैं सबको ज़रूर याद कर लीजिएगा। जो लोग फर्स्ट टाइम तैयारी कर रहे हैं दरोगा की, उनके लिए कहा जा रहा है ज़रूर से ज़रूर आप याद कर लीजिएगा। इनमें से किस आयुर्वेदाचार्य ने दक्ष तक्षशिला विश्वविद्यालय में शिक्षा प्राप्त की थी?
देखिए सुश्रुत के बारे में समझिए, शल्य चिकित्सा के पितामह के नाम से और सुश्रुत संहिता के प्रणेता जिसे कहते हैं, इनका जो जन्म है आचार्य सुश्रुत छठी शताब्दी ईसा में, ईसापूर्व में काशी में हुआ था। इनसे, इनके बारे में पूछा जाता है कि ये किससे शिक्षा प्राप्त किए थे। धन्वंतरी आपको याद रखना है। इनको सुश्रुत को भारतीय चिकित्सा पद्धति का और शल्य क्रिया का जनक के नाम से जानते हैं। ऑप्शन नंबर बी को देखिए, वाग्भट करके ये आयुर्वेद के प्रसिद्ध ग्रंथ अष्टांग संग्रह, साथ ही साथ जो अष्टांग हृदय है इसके रचयिता यही रहे थे। अष्टांग संग्रह के ही अनुसार न इसका जन्म कहिए कि सिंधु देश में माना गया है। ध्यान रखें, सवाल पूछा जाता है और यह पूछ ले कि यह किनके शिष्य थे। वाग्भट जो है ये अवलोकितेश्वर के शिष्य हुआ करते थे। ध्यान रखें, तक्षशिला के बारे में पूछेगा। तक्षशिला भारत का प्राचीनतम विश्वविद्यालय था, जहाँ पर जीवक, चरक, बौद्ध विद्वान जो थे ये वसुबंधु करके और चाणक्य, ये सभी यहीं से शिक्षा प्राप्त किए थे। ठीक है, यहाँ पे चरक आपसे मतलब तक्षशिला पूछा तो चरक आपको बताना है। चरक के अलावा जीवक ध्यान रखें, ठीक है, इसके अलावे वसुबंधु थे, चाणक्य थे, ये सब तक्षशिला से ही ज्ञान प्राप्त किए थे, शिक्षा ग्रहण किए थे। चैतन्य महाप्रभु किस संप्रदाय से संबंधित हैं? ऑप्शन ए वैष्णव से। चैतन्य का जो जन्म है, चैतन्य महाप्रभु का, ये बंगाल का जो नदिया जिला है यहीं पर हुआ था। ईस्वी 1486 था वह। पिता का नाम जगन्नाथ मिश्र था, ठीक है, जगन्नाथ मिश्र। माता का नाम पूछेगा शची देवी, याद रख लीजिएगा शची देवी। और चैतन्य के बचपन का नाम एक है जो काफ़ी फेमस है, निमाई उनका नाम था। चैतन्य महाप्रभु का बचपन का नाम निमाई रहा करता, निमाई हुआ करता था। निम्नलिखित मुगल बादशाहों में से किसने अपनी आत्मकथा फारसी में लिखी है? Option number C right answer Jahangir ने। मुगल बादशाह जहांगीर ने अपनी आत्मकथा, नाम क्या है, तुजुक ए जहांगीरी, फारसी भाषा में इन्होंने लिखा है। अष्टप्रधान नाम की मंत्री परिषद थी। अष्टप्रधान था मराठा प्रशासन में। ऑप्शन डी राइट आंसर है। अष्टप्रधान के तहत ध्यान रखिएगा, जैसे देखिए पेशवा हुआ करता था जिसे आप मुख्यमंत्री या प्रधानमंत्री कहते थे। अमात्य या फिर मजुमदार कहा जाता था, जो होता था कौन, वित्त मंत्री। सचिव होता था पत्राचार विभाग का हेड। सेनापति की भर्ती वगैरह जो करना होता था उनको सेनापति सर ए नौबत के नाम से पुकारा जाता था। न्याय विभाग के जो हेड थे उन्हें न्यायाधीश कहा जाता था। टीपू सुल्तान और अंग्रेजों के साथ टीपू सुल्तान जो अंग्रेज के साथ युद्ध करते हुए मरा था, इसका डेट बताइए कब? 1799 में। ऑप्शन नंबर आपको डी ध्यान रख लेना है। चौथा वाला आंग्ल मैसूर युद्ध के समय में अंग्रेज और मराठा, अंग्रेज अंग्रेज के जो अंग्रेज ने मराठा कहिए और निजाम जो थे उनके साथ सैन्य गठबंधन करके टीपू पर आक्रमण कर दिए थे और इनके जो सैनिक वगैरह थे काफ़ी अच्छे से मुकाबला किए, लेकिन 1799 में इनकी मृत्यु हो जाती है। सवाल पूछा जा सकता है कहाँ पर मृत्यु हुई थी? रंगपट्टनम आपको याद रख लेना है। निम्न में से किसने कहा था अच्छा शासन स्वशासन का स्थानापन्न नहीं है? स्वामी दयानंद सरस्वती कहे थे, सी राइट आंसर। बताइए निम्न में से कौन सी ऐसी घटना है जो जलियांवाला बाग नरसंहार के तुरंत पूर्व घटी थी? रॉलेट एक्ट का बनना सही जवाब हो जाएगा। वर्ष उन्नीस सौ उनचालीस में कांग्रेस को छोड़ने के पश्चात सुभाष चंद्र बोस ने किस दल की स्थापना की थी? Option number D right answer, forward bloc की। फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना कांग्रेस छोड़ने के बाद सुभाष चंद्र बोस किए थे। किसके द्वारा भारत श्रीलंका से अलग होता है? Option B right answer, Palk जलडमरू मध्य के द्वारा अलग होता है। यहाँ पे मैच करना है किसके साथ क्या होगा। गारो दिया हुआ है तो गारो तो आपको ध्यान रख लेना है, गारो खासी जयंतिया मेघालय यहाँ पर तो सही ही है। नंबर सेकेंड देखिए, मीरी याद करिए कहाँ पर है? मीरी है अरुणाचल प्रदेश में। कोल्लई मलाई पूछे तमिलनाडु में। डालमा झारखंड में है। क्षेत्रफल के क्रम में भारत के तीन बड़े राज्य का नाम राजस्थान सबसे पहले, सेकेंड पे हो जाएगा मध्य और तीसरा पे महाराष्ट्र। राजस्थान का तीन लाख बयालीस हजार दो सौ उनचालीस किलोमीटर एरिया है वर्ग क्षेत्रफल में, और आपका जो मध्य प्रदेश है इसके लिए आपको तीन लाख आठ हज़ार दो सौ बावन याद रखना है। महाराष्ट्र के लिए पूछेगा तो तीन लाख सात हज़ार सात सौ तेरह वर्ग किलोमीटर एरिया बताना है। निम्न में अरब सागर में गिरने वाली नदी कौन सी है? Option B Tapti. देखिए मध्य प्रदेश है ना, मध्य प्रदेश का जो बैतूल जिला है यहीं के मुल्ताई शहर है, इसी के पास से सतपुड़ा पहाड़ी से ना ताप्ती कहिए ये जो नदी है ये निकलता है और ये 724 किलोमीटर बहती है।
और पूछेगा कहाँ पर, तो गुजरात के पास जो सूरत, गुजरात में जो सूरत है, इसी के पास जो खंबात की खाड़ी यानी कि अरब सागर है ना, खंबात की खाड़ी यानी कि अरब सागर, इसी में जाकर के ये मिल जाती है। भारत के उत्तरी मैदान में शीत ऋतु में वर्षा होती है। ऑप्शन पश्चिमी, पश्चिमी जो विक्षोभ है इसके वजह से ऑप्शन नंबर ए सही जवाब हो जाएगा। भाखड़ा नांगल एक संयुक्त परियोजना है। भाखड़ा नांगल एक परियोजना है हरियाणा, पंजाब और राजस्थान की। निम्नलिखित फसलों में से किसे हरित क्रांति का सर्वाधिक लाभ उत्पादन एवं उत्पादकता दोनों में हुआ है? यहाँ पे ऑप्शन बी गेहूं में हुआ है फायदा। कौन सा फसल किस राज्य में जोड़ी यहाँ पे कह रहा है सुमेलित कौन सा नहीं है बताइए। देखिए मक्का उत्तर प्रदेश, जूट के लिए पश्चिम बंगाल, कपास के लिए महाराष्ट्र, सोयाबीन के लिए आंध्र प्रदेश गलत है। ध्यान रखें सोयाबीन के उत्पादन में मध्य प्रदेश, फिर आपका महाराष्ट्र, फिर आपका जो राजस्थान है, ये सभी आते हैं। ऑप्शन डी हो जाएगा सही जवाब। निम्न राज्यों में से कौन सा राज्य भारत में सर्वाधिक सौर ऊर्जा का उत्पादक है? Option number B right answer हो जाएगा कर्नाटक राइट आंसर। कर्नाटक इकहत्तर सौ मेगावाट क्षमता के साथ कहिए कि सौर ऊर्जा का उत्पादन करता है। भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन बी कोयम्बटूर में है। भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्थान, भारतीय गन्ना अनुसंधान यहाँ पे कोयम्बटूर में ना होकर के लखनऊ में है ये, ठीक है, लखनऊ में है। स्थापना उन्नीस सौ बावन में हुई थी। और एक डेट आप याद रख लीजिए जो फर्स्ट अप्रैल उन्नीस सौ उनहत्तर का है ना, एक अप्रैल उन्नीस सौ उनहत्तर को ना भारतीय कृषि अनु-, अनुसंधान संस्थान है जिसे आप आई सी ए आर कहते हो, इसके अंतर्गत कहिए कि इसको शामिल कर लिया गया था। ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपको दिया हुआ फिलहाल नहीं है, ये ध्यान रख लेना है।
हमारी आकाश गंगा के केंद्र की परिक्रमा करने में सूर्य को समय लगता है। ऑप्शन नंबर सी 25 करोड़ वर्ष राइट आंसर हो जाएगा। हॉर्न ऑफ अफ्रीका के अंग क्या हैं? Option number C right answer. Somalia, Ethiopia तथा जिबूती आपको बता देना है। देखिए हॉर्न ऑफ अफ्रीका के अंतर्गत ना जीदी जिबूती, इथोपिया, इरिट्रिया, सोमालिया ये सारे देश आते हैं। हॉर्न ऑफ अफ्रीका से जरूर इसको आपको याद रख लेना है। निम्नलिखित में से कौन पक्षियों का महाद्वीप के नाम से जाना जाता है? पक्षियों के महाद्वीप से दक्षिण अमेरिका, ऑप्शन सी आपको टिक करना है। देखिए दक्षिण अमेरिका को ना महाद्वीप का जो पक्षियों का महाद्वीप कहा गया है ना, इसका रीजन है ना कि यहाँ पे लगभग 9000 तरह के पक्षी का प्रजाति है, जिसमें कि इसका जो 40% है ना ये यहीं पर पाया जाता है। समझ पाए? कहने का मतलब है टोटल 9000 तरह का प्रजाति है पक्षियों का, इसमें ना 40% से अधिक दक्षिण अमेरिका में ही कहिए कि निवास करता है, पैसे समझिए रहता है। इसीलिए कहा गया अकेले 40% दक्षिण अमेरिका में रहता है। ऑप्शन सी आपको टिक करना है। भौगोलिक क्षेत्र की दृष्टि से जापान का सबसे बड़ा द्वीप का नाम ऑप्शन नंबर बी होन्शू द्वीप हो जाएगा राइट आंसर। 1946 में निर्मित अंतरिम सरकार में कार्यपालिका परिषद के उपसभापति कौन थे? ऑप्शन ए जवाहरलाल नेहरू सही जवाब। निम्नलिखित में से किस राज्य को केंद्र सरकार द्वारा विशेष श्रेणी दर्जा कभी प्रदान नहीं किया गया है बताइए। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा सही जवाब, बिहार को कभी भी नहीं किया गया है। नंबर 27, उपराष्ट्रपति को उसके पद से निम्न में से किसके प्रस्ताव के द्वारा हटाया जा सकता है? ऑप्शन नंबर ए राज्य परिषद के अनुच्छेद सड़सठ के अनुसार उपराष्ट्रपति अपने पद ग्रहण करने की तारीख से पाँच वर्ष तक बने रहते हैं। उपराष्ट्रपति अपना त्याग पत्र राष्ट्रपति को देते हैं। उपराष्ट्रपति राज्यसभा वगैरह के कहिए कि एक संकल्प के द्वारा अपने पद से हटाया जा सकता है। इसे ना राज्यसभा के तत्कालीन जो समस्त सदस्य होते हैं, अगर उन्होंने बहुमत से पारित कर दिया तो, और जिससे कि लोकसभा भी सहमत हो। तो यहाँ पे ध्यान दें, यह संकल्प ना तब तक कहीं प्रस्तावित नहीं माना जाता है कि जब तक उस संकल्प जो होता है उसको प्रस्तावित करने के समय से कम से कम चौदह दिन पहले उनको सूचना देना होता है। उपराष्ट्रपति अपने पद की अवधि जो समाप्त हो जाने के बाद भी पद पर रहते हैं, जब तक कि उनका जो उत्तराधिकारी होते हैं, उनके बाद वाले जो उपराष्ट्रपति होंगे, जब तक वे अपना पद ग्रहण नहीं कर लेते हैं।
लोकसभा के अध्यक्ष को कैसे हटाया जा सकता है? लोकसभा के अध्यक्ष को लोकसभा के सभी सदस्यों के बहुमत से पारित संकल्प के द्वारा बी सही जवाब हो जाएगा। अनुच्छेद चौरानवे में यह प्रावधान किया गया है। सूची को मिलाइए। लोक लेखा समिति, यह आपका वित्तीय समिति हो जाएगा। याचिका समिति के लिए कार्यकारी, स्टॉक बाजार स्कैम संयुक्त समिति के लिए तदर्थ समिति था और विभागीय समितियों के लिए स्टैंडिंग समिति होती है। इस तरह से आपको मैच करना है। किसी राज्य के राज्यपाल द्वारा जारी ऑर्डिनेंस का अनुमोदन होना आवश्यक है। ऑप्शन राज्य की विधायिका द्वारा बी सही जवाब हो जाएगा। संविधान का अनुच्छेद जो आपका 213 है ना, 213 का दो, इसके अनुसार राज्यपाल द्वारा अध्यादेश राज्य की विधायिका के द्वारा अनुमोदित होना आवश्यक होता है। अंडमान एवं अंडमान एवं निकोबार द्वीप पर निम्नलिखित उच्च न्यायालयों में से किस एक का क्षेत्राधिकार है? सही जवाब है कोलकाता का, बी राइट आंसर कोलकाता उच्च न्यायालय का। निम्न में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? भारतीय योजना आयोग का अध्यक्ष प्रधानमंत्री होते हैं। भारत में नियोजन के लिए सर्वोच्च निर्णयन संस्था योजना आयोग है। योजना आयोग का सचिव राष्ट्रीय विकास परिषद का सचिव भी होता है। भारत का प्रधानमंत्री राष्ट्रीय विकास परिषद की अध्यक्षता। देखिए, भारत में क्या रहना कि नियोजन के लिए सर्वोच्च निर्णय संस्था योजना आयोग है, ये आपको ध्यान रख लेना है, गलत है। ऑप्शन बी हो जाएगा यहाँ पे सही जवाब। निम्न में से कौन सा एक दल बदल कानून निरोध में आच्छादित नहीं है? ऑप्शन नंबर बी, किसी दल में विभिन्न चरणों में बड़े पैमाने पर दल बदल होता है, कोई फर्क उस पर ये कानून उस पर नहीं लगता है। निम्न में से कौन सी एक समिति पंचायती राज संस्था से संबंधित नहीं है? पी वी एन राव समिति हो जाएगा सही जवाब। भारतीय नौसेना में सेना के लेफ्टिनेंट कर्नल के समकक्ष कौन होता है? ऑप्शन आपको सी टिक करना है, कमांडर हो जाएगा राइट आंसर। भारतीय वन्यजीव के संदर्भ में उड्डयन वलगुल, जिसे आप फ्लाइंग फॉक्स फॉक्स कहते हैं, निम्नलिखित में से क्या है बताइए? तो सही जवाब हो जाएगा थर्टी सिक्स का ऑप्शन नंबर ए, चमगादड़। सर्वप्रथम किस विदेशी को भारत रत्न से सम्मानित किया गया था? Option B right answer Khan Abdul Ghaffar Khan को 1987 में सबसे पहले भारत रत्न दिया गया था। इनको आप फ्रंटियर गांधी के नाम से भी जानते हो।
केनान शब्द जो है किस खेल से संबंधित है? ऑप्शन ए स्कूनर हो जाएगा राइट आंसर। कह रहे हैं इनको कालक्रम के हिसाब से मैच करिए, कब कब क्या हुआ था। हरित क्रांति के बारे में आपको ध्यान रख लेना है। सबसे पहले उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ में हरित क्रांति हुआ था। फिर चौदह जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को हुआ था ये बैंकों का राष्ट्रीयकरण। गरीबी हटाओ का जो नारा है ये तो उन्नीस सौ इकहत्तर में ही दिया गया था। इस तरह से आपका ऑप्शन तीसरा, दूसरा और पहला हो जाएगा, यानी कि थर्टी नाइन का बी सही जवाब है। एस्टेट, एस्टेट ड्यूटी जो है ना, इससे क्या समझते हैं? इससे ना किसी व्यक्ति की मृत्यु के पश्चात उसकी संपत्ति के हस्तांतरण पर लगने वाला कर होता है, इसे आप एस्टेट ड्यूटी के नाम से जानते हैं। दाढ़ी मूछों का निकलना किस हार्मोन से संबंधित है? तो ऑप्शन नंबर हो जाएगा दाढ़ी मूछ का निकलना पूछा तो टेस्टोस्टेरोन के वजह से होता है। ऑप्शन बी सही जवाब है। सूर्य से सर्वाधिक दूर स्थित ग्रह का नाम ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा वरुण है, सी सही जवाब। पादप कोशिका में डीएनए होता है हरित लवक में, माइटोकॉन्ड्रिया में, केंद्रक में। ऑप्शन डी राइट आंसर सभी में। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संस्थान इसरो कहाँ पर है? Option A right answer Bengaluru में है। 1969 में अगस्त में इसकी इस संगठन की स्थापना हुई थी। भूस्थायी उपग्रह पृथ्वी के चारों ओर चक्कर लगाता है। बी राइट आंसर 24 घंटे में। निम्नलिखित में से कौन सा सदिश राशि है बताएँ? सदिश राशि संवेग, सी आपको ठीक कर देना है। प्राथमिक रंग क्या है? प्राथमिक रंग में लाल, हरा और नीला, ऑप्शन नंबर बी आता है। सेलुलर और मॉलिकुलर जीव विज्ञान केंद्र कहाँ पर स्थित है? ए राइट आंसर हो जाएगा हैदराबाद में। मनुष्य का वैज्ञानिक नाम क्या है? ऑप्शन नंबर होमोसेपियंस, सी सही जवाब है। मेढक का पूछेगा तो आपको राना टिग्रिना बताना है। बिल्ली का पूछे फेलिस डोमेस्टिका, कुत्ता का कैनिस बताना है, गाय का बॉस इंडिकस बताना है। घेंघा किस ग्रंथि के बढ़ने के कारण होता है? घेंघा होता है option number A right answer thyroid ग्रंथि के बढ़ने की वजह से। तड़ित चालक बनाए जाते हैं, तड़ित चालक ऑप्शन नंबर बी एल्युमिनियम का बनता है। मनुष्य लोहा किससे प्राप्त करता है? मनुष्य करता है चलिए इसका जवाब कमेंट करके बताइए। लास्ट वाले सवाल में भी सब आपसे सवाल पूछा गया था, उसका जवाब स्टार्टिंग में ही बता दिया गया। मनुष्य जो है लोहा किससे प्राप्त करता है? 57 लिखिए, कमेंट करके बताइए। नेक्स्ट वाले सीट में स्टार्टिंग में ही इस पर डिस्कस करेंगे। आवर्त के नियम की खोज किसने किया था? ऑप्शन नंबर ए टोरिसोली के द्वारा किया गया था। एंटीसेप्टिक सर्जरी का आविष्कार किसने किया था? लिस्टर के द्वारा, जोसेफ लिस्टर के द्वारा एंटीसेप्टिक सर्जरी का आविष्कार किया गया था। हेपेटाइटिस रोग में शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? Option number C right answer, यकृत प्रभावित होता है। तेल से अंशतः भरा हुआ तेल का एक टैंकर समतल सड़क पर आगे की ओर एक समान त्वरण से जा रहा है। तेल का मुक्त पृष्ठ बताइए। ऑप्शन नंबर डी परवलयी वक्र का आकार ले लेता है। नंबर 62 टाइगर रिजर्व और राज्य को यहाँ पे मैच करिए। सरिस्का टाइगर रिजर्व कह रहा है कि पश्चिम बंगाल में, क्या यह सही है? यह राजस्थान में है। बाद बाकी यहाँ पे सभी सही मैच किया हुआ है। नमामि गंगे कार्यक्रम किस वर्ष शुरू किया गया था? वर्ष 2014 में हुआ था नमामि गंगे की शुरुआत। रसायन उद्योग में कौन सा तेजाब मूल रासायनिक माना जाता है? Number 64 option number C H two S O four right answer है। सही आंसर मैच करिए। मॉर्फिन के लिए आपको बताना है एनाल्जेसिक, मॉर्फिन के लिए एनाल्जेसिक याद करिए, मॉर्फिन एनाल्जेसिक। सोडियम केरोसिन तेल, सोडियम के लिए केरोसिन तेल याद करिए, सोडियम केरोसिन तेल। बेरिक अम्ल, बेरिक अम्ल के लिए क्या होगा? एंटीसेप्टिक, बेरिक अम्ल एंटीसेप्टिक। जर्मन सिल्वर के लिए मिश्र धातु, जर्मन सिल्वर क्या हो जाएगा? मिश्र धातु, सही जवाब। ब्रिटेन के प्रधानमंत्री पद से इस्तीफा निम्न में से किसने दे दिया है? जॉनसन, बोरिस जॉनसन के द्वारा दिया गया था। ये राइट आंसर हो जाएगा। भारत में बेरोजगारी के आंकड़े कौन एकत्रित करता है? तो भारत में बेरोजगारी का आंकड़ा पूछे, ऑप्शन नंबर ए NSSO करता है। कौन करता है? NSSO। क्या करता है? भारत में बेरोजगारी आंकड़े को एकत्रित करने का काम। 2021 में भारतीय नागरिक का त्याग करने वाले भारतीय नागरिकों की शीर्ष पसंद का देश बताइए कौन सा है? ए राइट आंसर कनाडा। कहाँ जाके बसना पसंद किए 2021 में भारतीय लोग? कनाडा में। भारत को किस वर्ष आईसीसी महिला क्रिकेट एक दिवसीय विश्व कप के मेजबान के रूप में चुना गया है? सी राइट आंसर 2025 के लिए चुना गया है। भारत का कौन सा राज्य रागी का अग्रणी उत्पादक है? रागी का उत्पादन कर्नाटक करता है। कौन करता है रागी का उत्पादन? कर्नाटक। ए हो जाएगा सही जवाब।
हाल ही में नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के प्रबंध निदेशक और सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? सही जवाब है आशीष कुमार चौहान। आशीष कुमार चौहान क्या बने हैं? एनएसई के प्रबंध निदेशक और सीईओ। राष्ट्रमंडल खेल 2022 में भारत के लिए स्वर्ण पदक जीतने वाले अंचिता सोली किस खेल से, याद करिए किस खेल से, तो भारोत्तोलन से जुड़ी हुई हैं, ध्यान रखना है किससे, भारोत्तोलन से। ऑप्शन नंबर देखिए कौन सा हो जाएगा, ए सही जवाब। मुस्लिम महिला अधिकार दिवस बताइए कब मनाया जाता है? मुस्लिम महिला अधिकार दिवस एक अगस्त को मनता है। कब मनता है मुस्लिम महिला अधिकार दिवस? एक अगस्त हो जाएगा सही जवाब। किस भारतीय क्रिकेटर ने क्रिकेट के सभी प्रारूप से संन्यास की घोषणा की है? किसने किया है? सुरेश रैना ने। Option number C. Suresh Raina क्या किए हैं? सभी प्रारूप से संन्यास लेने की घोषणा की है। कोविड नाइन्टीन से संबंधित भारत का पहला नेजल वैक्सीन विकसित किया गया जिसे डीसीजीआई की मंजूरी मिली है। नाम बताइए क्या था वो? तो भारत, ये आपको बायोटेक बताना था। ऑप्शन नंबर बी सही जवाब हो जाएगा। केंद्रीय मंत्रिमंडल जो अगस्त 2022 में बना, प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी को किस वर्ष तक जारी रखने की मंजूरी दी गई है बताइए? 2024 तक भी हो जाएगा राइट आंसर। किस कंपनी ने दूसरी पीढ़ी का इथेनॉल प्लांट विकसित किया है जिसका हाल ही में उद्घाटन किया गया है? A right answer R I L का। किसका? आर I L हो जाएगा सही जवाब। कौन सी फार्मा कंपनी भारत का पहला सर्वाइकल कैंसर वैक्सीन लॉन्च करेगी? कौन करेगी? Option number C, Serum Institute of India सही जवाब हो जाएगा। क्या करने वाला है? सर्वाइकल कैंसर वैक्सीन लॉन्च करने का काम करेगी ये। मिखाइल गोर-, गोर्बाचेव इक्यानवे वर्ष में इनका निधन हुआ। किस देश के थे ये? ऑप्शन नंबर आपको बताना है बी राइट आंसर। कहाँ के थे? रूस के थे। हाल ही में कह रहा है खबरों में रहा लिंथोई चनम चनम्बम किस खेल से जुड़ी हुई हैं? ऑप्शन नंबर आपको बी बताना है, जूडो से ये जुड़ी हुई थी। भारतीय बताइए कौन सा भारतीय राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश है जिसने परिवार कल्याण कार्ड योजना लॉन्च किया है? सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। किसने किया है? उत्तर प्रदेश ने किया है। क्या किया उत्तर प्रदेश ने? परिवार कल्याण कार्ड योजना लॉन्च किया है। विश्व सेरेब्रल पॉलिसी दिवस किस डेट को मनाया जाता है? मनता है बी 6 अक्टूबर को विश्व सेरेब्रल पॉलिसी दिवस मनाया जाता है। भौतिकी में नोबेल पुरस्कार 2022 के विजेता में से एक एंटोन जिलिंगर किस देश से हैं बताएं? ऑस्ट्रिया। कहाँ के हैं? ऑस्ट्रिया के हैं। ऑप्टिमस किस कंपनी के द्वारा लॉन्च किया गया प्रोटोटाइप ह्यूमन बॉन्ड रोबोट है? ऑप्शन नंबर आपको यहाँ पे ए और बी तो बिल्कुल नहीं दिख रहा है, सी हो जाएगा सही जवाब, टेस्ला राइट आंसर है। चलिए बताइए, एक नई उन्नत पर्यवेक्षी निगरानी प्रणाली दक्ष किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा। एशिया के सबसे बड़े कंप्रेस्ड बायोगैस प्लांट उद्घाटन किस राज्य में है? यह है पंजाब, ऑप्शन नंबर बी। कह रहे हैं एशिया के सबसे बड़े कंप्रेस्ड बायोगैस प्लांट उद्घाटन जो है ये किस राज्य में, कहाँ बताना है? इसके लिए आपको पंजाब बताना है।
भारतीय मूल के लीडर लियो वराडकर को किस देश के प्रधानमंत्री के रूप में चुना गया है? सही जवाब हो जाएगा सी, आयरलैंड। लियो वराडकर किस देश के प्रधानमंत्री के रूप में चुने गए? आयरलैंड के, और ये भारतीय मूल के हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस शहर में गृह प्रवेश कार्यक्रम का शुभारंभ किया? गृह प्रवेश ये ना अगरतला में हुआ है। अगरतला में क्या हुआ है? गृह प्रवेश की शुभारंभ की गई है। National animal resource facility for biomedical research का उद्घाटन किस शहर में किया गया है? डी राइट आंसर हैदराबाद में किया गया है। Facility for biomedical research centre का अगर उद्घाटन पूछेगा हैदराबाद में, ऑप्शन नंबर डी सही जवाब हो जाएगा। यूनाइटेड नेशंस ने भारत की किस पहल को top ten world restoration flagship में स्थान दिया है? Option number B right answer Namami Gange को। किसको दिया है? नमामि गंगे को। क्या किया गया है? Top ten world restoration flagship में स्थान दिया गया है। भारत और कजाकिस्तान की सेनाएं भारत के किस राज्य में एक्सरसाइज काजिंद 22 का आयोजन किया गया है? ऑप्शन नंबर डी बताना है, मेघालय में। मेघालय में क्या हुआ है? काजिंद 22। भारतीय सेना एक्साइज सूर्य किरण 16 किस देश की सेना के साथ भाग ले रही है, मतलब भाग ले चुकी है? ऑप्शन नंबर आपको ए बताना है। सूर्य किरण किसके साथ होता है? नेपाल हो जाएगा सही जवाब। निम्नलिखित में से बिहार के कौन से मुख्यमंत्री बिहार विधान परिषद के अध्यक्ष भी रहे हैं? अब्दुल गफूर, सी सही जवाब। देखिए अब्दुल जो गफूर है ना, ये 2 जुलाई 1973 से लेकर के 11 अप्रैल 11 अप्रैल 1975 तक बिहार के मुख्यमंत्री रहे और विधान परिषद के अध्यक्ष भी यहाँ पे रहे थे। ये आपको ध्यान रख लेना है। विधान परिषद के यहाँ पे अध्यक्ष पूछा गया है, यह भी ये रह चुके थे। 94 गुरु तेग बहादुर गुरुद्वारा सिख सर्किट कहाँ पर स्थित है? 94 का बी राइट आंसर कहाँ पर है? पटना में बताना है। बिहार संग्रहालय कहाँ पर स्थित है? बिहार संग्रहालय है पटना में, ए राइट आंसर हो जाएगा। निम्न में से किसे भोजपुरी सिनेमा के जनक के रूप में जाना जाता है? 96 का ऑप्शन नंबर विश्वनाथ प्रसाद शाहाबादी को भोजपुरी सिनेमा के जनक के रूप में जानते हैं। भोजपुरी सिनेमा के जनक किसे जानते हैं? विश्वनाथ प्रसाद को। किसको जानते हैं? विश्वनाथ प्रसाद, याद रखिएगा। क्या इसके बारे में जानते हैं? ये भोजपुरी सिनेमा के जनक हैं। मिथिला क्षेत्र में किस नदी को गंगा के समान पवित्र माना जाता है? पवित्र माना जाता है ऑप्शन नंबर सी सही जवाब, कमला को। मिथिला क्षेत्र में किस नदी को गंगा के ही समान, तो कमला को माना गया है। क्या माना गया है? पवित्र माना गया है। कमला नदी मिथिला क्षेत्र में अगर पूछेगा कहाँ पर, तो ये मधुबनी जिले के जयनगर से प्रवेश करती है, ध्यान रखिएगा। बिहार के राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग के मंत्री कौन है? मंत्री हैं option number B Alok Kumar Mehta. Bihar में वज्रपात से बचने के लिए कितने जिलों में हूटर लगाने की योजना की गई है? हूटर मतलब वो जो सायरन होता है ना, आवाज़ करने वाला, उसके बारे में कह रहा है। ये सभी जिलों में आपको यहाँ पे ध्यान रखना है।
बिहार के ग्रामीण इलाकों में पानी उपलब्ध कराने के लिए कितने गांव में एक एक चापाकल लगाए जाने की योजना की गई है? Option number C right answer, दस हज़ार। ध्यान दें, बिहार के ग्रामीण इलाके में पानी की किल्लत को दूर करने के लिए ना दस हज़ार गांव में एक एक चापाकल लगाया जाएगा। गहराई इसका अगर पूछेगा तो तीन सौ फीट इसका रखा जाएगा। ध्यान दें पॉइंट पे, पॉइंट्स पे तीन सौ फीट गहराई होगी।